हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope you guys are going really good. आप लोगों को तो इतना आइडिया मिल ही गया होगा कि अभी मैं कहाँ जा रही हूँ। मैंने आप लोगों के साथ मिनी ब्लॉग शेयर किया हुआ था शॉर्ट्स में, तो अगर आपने वो नहीं चेक किया तो आप चेक कर लो, वहाँ आपको पता चल जाएगा कि मैं कहाँ जा रही हूँ। और रियली में ये बहुत ही एक्साइटिंग ट्रिप है। मैं इतना बता देती हूँ ये ट्रिप है, बट बहुत एक्साइटिंग ट्रिप है और बहुत मज़ा आने वाला है इस ट्रिप पे। तो अभी मैं निकल चुकी हूँ। मैंने आपको एग्जैक्टली लाइक स्टार्टिंग से सब कुछ नहीं बताया क्योंकि मुझे बहुत ही लास्ट मोमेंट में मैंने सारा पैक पैक किया। हाफ एन आवर बचा हुआ था तब मुझे सारा पैक करना पड़ा। फटाक से मैं अभी निकल चुकी हूँ और अभी मैं बैठ चुकी हूँ बस पे। आप देख सकते हो मैं कितना जल्दी जल्दी आपको आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि कुछ भी टाइम नहीं मिला आप लोग आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए, इसलिए तो अभी मैं बस पे हूँ और मैं बैंगलोर से निकल चुकी हूँ कहीं ट्रिप पे जाने के लिए। वो आपको नेक्स्ट व्लॉग में पता चला कि मैं कहाँ जा रही हूँ। बस आप इतना आपको पता चल जाएगा वो शॉर्ट्स वाले वीडियो से कि मैं अकेले हूँ या किसी के साथ हूँ और मैं क्यों जा रही हूँ, इतना तो पता चल ही जाएगा आपको। तो या गाइज़, अभी बस से मैं निकल चुकी हूँ। अभी ये बैंगलोर ही है, बैंगलोर से ही अभी जस्ट निकली हूँ और आप देख सकते हो मैं बस पे हूँ। आपको अंधेरा दिख रहा होगा, कुछ भी अच्छे से नहीं दिख रहा होगा क्योंकि लाइट नहीं था, ऑब्वियस सा बात है। और बहुत आराम वाला सीट था, मतलब मज़ा आ रहा था बस में बहुत ज़्यादा क्योंकि बहुत दिनों के बाद मैं बस पे बैठ रही थी। और ये है मेरा बस, जो एसी बस है, जिसका प्राइस I think मुझे टू थाउजेंड समथिंग पड़ा ऐसा। और यहाँ पे उधर सिंगल सीटर था, इधर डबल सीटर था। बट आप मेरी खुशी से देख सकते हो मैं कितनी ज़्यादा खुश हूँ इस ट्रिप के लिए। सीरियसली मैं बहुत एक्साइटिंग ट्रिप है, बहुत एक्साइटेड एक्साइटेड हूँ मैं भी। और आपको सारा ये एक सीरीज़ के तौर पे मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही मेमोरेबल ये जो भी मैं ट्रिप कर रही हूँ बहुत ही मेमोरेबल होने वाला है क्योंकि ये आपको पता चलेगा वो शॉर्ट से, प्लीज़ वो देख लो जाके। और ये फिर से मैं आप लोगों को दिखाती हूँ थोड़ा रोड की तरफ का बहुत अच्छा नज़ारा था। बस बहुत स्पीडली जा रहा था, बहुत मज़ा आ रहा था बस पे। और ये छोटा सा जो मैंने शॉर्ट शेयर किया ना वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो ये मेरी खुशी के लिए, मतलब मेरे खुशी का सच में कोई ठिकाना नहीं था, इसलिए मुझे जो भी मिला मुझे लगा कि आप लोगों के साथ मैं हर एक चीज़ शेयर कर दूं ताकि आप लोगों को भी आइडिया मिल जाए कि मैं अभी हूँ कहाँ और मैं क्यों हॉल वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर रही हूँ। और अभी ऐसे पता होगा ना आपको दुर्गा पूजा का बहुत छुट्टी था सारे कंपनी में, तो मुझे भी छुट्टी मिला था और मैंने दो दिन का छुट्टी लीव लिया हुआ था, तो टोटल एक वीक का छुट्टी हो गया। तो मैंने सोचा कि why not कहीं ट्रिप पे चले, तो ये इसलिए मैंने ये फटाफट, मतलब टिकट तो बहुत पहले ही कर लिया था, बट ऐसे था कि कन्फ्यूज़न था, हाँ या ना जाऊँ या ना जाऊँ, वैसे था। तो हाफ एन आवर में मैंने अपना कन्फ्यूज़न दूर किया, उतने दिनों से दूर नहीं हो रहा था। हाफ एन आवर में मैंने डिसाइड किया कि भाई जाना ही है, चलो फटाक से पैक करो। तो मैंने जो भी मुझे मिला ना मैंने सारा पैक वैक कर लिया। वैसे कपड़ा तो मुझे इतना आइडिया मिल गया था कि मुझे क्या लेके जाना है, तो यहाँ पे मैंने, यहाँ पे हम एक होटल में रुके हुए थे। होटल नहीं, लाइक नॉर्मल सा रेस्टोरेंट टाइप था, ढाबा टाइप, जहाँ बस रुकी हुई थी खाना खाने के लिए, डिनर के लिए बेसिकली। तो मैंने तो कुछ ऐसा डिनर किया नहीं और मैंने यहाँ से बस एक चिप्स लिया, पानी का बॉटल लिया और I think popcorn लिया, जो मैं बस पे मज़े से खाऊं और बस का आनंद लूं। क्योंकि बस पे ना मुझे नींद नहीं आता। बहुत सारे लोगों को बस पे फटाक से नींद आ जाता है, बट मुझे नींद नहीं आता। मुझे हमेशा विंडो के बाहर देखने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, तो इसलिए। और मेरा पता है उधर डबल वाला सीटर था ना, उसके बाद उन्होंने सिंगल सीटर पे कर दिया, क्योंकि उधर दो मेल बैठ सकते हैं आराम से, फीमेल कोई नहीं थी अब, तो इसलिए। और आप देख सकते हो मेरा फेस कितना डल हो गया है, क्योंकि <laughs> मैंने कुछ भी नहीं किया सीरियसली। मैं फटाक से मैं बस बैग उठाई और मुझे फटाफट निकलना पड़ा। अगर पाँच मिनट भी लेट होता तो मेरा बस छूट जाता। और या ये दूसरा बस था वो निकल रहा था और अभी भी हम लोग यहीं पे इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि I think forty to fifty minute वो यहाँ पे बस रुकी हुई थी हमारे वाली, तो इसलिए। और ये बस निकल रहा है, रात का नज़ारा बहुत अच्छा लग रहा था, रोड हाईवे था ये। और मैं यहाँ आप लोगों के साथ मतलब थोड़ा हेजिटेशन भी हो रहा था, सारे लोग देख रहे थे, बट मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना था कुछ कुछ, ताकि ये मेरे लिए भी यादगार रहे और आप लोगों को भी अच्छा लगे। और मेरा बाल देख सकते हो, एकदम भूतिया टाइप बाल हो रहा है मेरा, बट कोई नहीं यार, चलता है। फेस से आपको पता चल रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, थोड़ा थोड़ा स्माइल आ रहा था फेस पे। और या ये बस जा रहा, I think ये भी एसी वाला ही बस था। और यहाँ पे आप देखने, आपने देखा ही होगा वहाँ साइड पे एक भैया थे, वो भी देख रहे थे मुझे कि भाई क्या कर रही है तू इतने रात में वीडियो शूट, क्योंकि शायद उन लोगों को नहीं पता होगा ये ब्लॉग ये सब के बारे में, तो इसलिए। और या ये अब सुबह हो गया था, मैं रात में सो गई थी यार, फिर मुझे बहुत थका थका लग रहा था, तो आ, मैंने सोचा कि सुबह से ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली मैं जहाँ जा रही हूँ वहाँ पे मैं एंटर कर चुकी हूँ और यहाँ से I think मुझे और चार से पाँच घंटा लगने वाला है। और यहाँ पे पहुँचने के बाद से यहाँ का वेदर बहुत अच्छा हो गया, मतलब एकदम ठंडा ठंडा वेदर और थोड़ा बारिश वाला टाइप वेदर था। और आगे जाके तो कुहासा भी होने वाला था, मुझे ऐसा लग रहा था बादल को देख के, और बारिश भी होने वाला था वैसा लग रहा था बादल को बादल को देख के। रात में ना थोड़ा ठंडा भी लग रहा था, बट मैंने इसलिए एसी अपना वाला ऑन ही नहीं किया। विदाउट एसी मुझे आराम से नींद आ गया, वरना एसी ऑन करने के बाद तो सुबह मुझे ज़ुकाम तो ज़रूर हो ही जाता, फिर मैं और इन्जॉय नहीं कर पाती। तो ये थोड़ा ना गांव टाइप इलाका था, तो बहुत अच्छा लग रहा था यहाँ पे, इतना सारा पेड़ वेड़ था ना, तो अच्छा लग रहा था देखने में, नेचर बहुत अच्छा लग रहा था। और या तो अब जो आने वाला है ना वो थोड़ा तो अब मैं एंटर कर चुकी हूँ, आपको थोड़ा आइडिया मिल गया होगा कि मैं कहाँ जा रही हूँ, क्योंकि इतना तो भाई ये तो पूरा थोड़ा नहीं, इसमें तो पूरा ही पता चल जाएगा कि मैं कहाँ पहुँची हूँ और कहाँ जा रही हूँ। इससे तो आपको पूरा पता चल गया होगा। तो आप लोग कमेंट करके बताना आप लोगों को पता चला या नहीं। सच में बहुत मज़ा आ रहा है। और मैं सिंगल हूँ या डबल हूँ वो तो आपको, मतलब मैं सिंगल जा रही हूँ या डबल जा रही हूँ वो तो आपको वो शॉर्ट्स वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा। और गाइस इसके बाद मैं थोड़ा-थोड़ा वीडियो अपलोड कर दूँगी और शेयर कर दूँगी आप लोगों के साथ, जो भी मैंने, अ, वहाँ से थोड़ा-थोड़ा शॉर्ट्स लिया हुआ है वो सब। तो ये सारा शॉर्ट्स मैंने लिया हुआ और मुझे याद ही नहीं था कि मैं इसे यूट्यूब वाले, लाइक यूट्यूब का थोड़ा दूसरा साइज़ होता है ना, उस साइज़ में लूँ, बट ठीक है ये भी आप प्लीज़ इतना मैं मैनेज कर लेना। नेक्स्ट ब्लॉग जो भी आएगा ना वो बहुत अच्छे से मैं आप लोगों के साथ, आप लोगों के लिए शूट करूँगी ताकि आप लोगों को भी मज़ा आए देखने में। तो आप देख सकते हो थोड़ा थोड़ा कुहासा भी आपको लग रहा होगा क्योंकि बारिश वाला मौसम था और सच में बहुत मज़ा आ रहा था गाइस। और यहाँ पे बस एक मिनट के लिए रुक गई थी, पता नहीं क्यों। और या आप देख सकते हो बादल बहुत मस्त था, आप खुद भी देख लो कितना ज़्यादा ब्लू ब्लू बादल है। अब इसमें आपको देख के भी लग रहा है ना कितना मज़ा आ रहा होगा इस मौसम में। और ऊपर से बस चल रहा है आराम से, थोड़ा थोड़ा गाना भी बज रहा था बस पे, बहुत मज़ा आ रहा था। पूरा सिर्फ ग्रीन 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 हर तरफ नज़र आ रहा था। तो या गाइस मेरे पास इतना ही वीडियो था इस ब्लॉग के लिए। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बहुत अच्छे से मैं शूट करूँगी, तो प्लीज़ वो ब्लॉग भी देखना। और चलिए बाय।